तो काफी लोग जो है वो हमारे Studio Tour की डिमांड कर रहे थे, बट हमने सोचा भाई पूरा Studio Tour से अच्छा ना एक एक रूम को कवर करते हैं, ताकि मैं आपको ना डिटेल में समझा पाऊं कि Gaming Room में क्या क्या इक्विपमेंट यूज करे हैं, कैसे हमने पूरा लुक अचीव किया और कितने पैसे लगे हैं एक एक रूम में इंडिविजुअल। तो पूरा टूर तो बाद में आएगा ही, बट पहले हम बात करेंगे भैया अपने Gaming Room या गेमिंग सेटअप की, जहां पे हमारे तगड़े तगड़े गेम प्लेज होते हैं और साथ ही साथ में गेमिंग वाली वीडियोज भी शूट होती है। तो शुरू करते हैं यहाँ से। पूरा साउंड प्रूफिंग करवा रखा है, वो आप पूरा टूर जब डालूंगा ना जब समझना मैं क्या बता रहा हूँ। तो ये दरवाजों में भी पूरा फोम वोम यूज करा हुआ है ताकि आवाज एको ना हो। ऊपर भी अंदर जाके दिखाएंगे। और यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो रिकॉर्डिंग का सिंबल है ना, ये अंदर से बटन है इसका, तो ये जैसे हम ऑन करते हैं लाइट जल जाती है। इससे क्या होता है भाई, जब भी कोई बाहर आता है ना तो अगर ये लाइट जल रही है उसको पता चल जाता है अंदर शूटिंग चल रही है, तो वो ना दरवाजा खोलता है ना डिस्टर्ब करता है। अब चलो फटाफट से अंदर चलते हैं। काफी हैवी दरवाजे लगाए हुए हैं भाई ताकि आवाज ज्यादा बाहर आए ना। तो ये है भाई अपना Gaming Room. आगे बढ़ने से पहले भाई आज के वीडियो के स्पॉन्सर की बात कर लेते हैं, जो कि के है हनी गेन। अगर आप भी भैया अपना मोबाइल रिचार्ज या नेटफ्लिक्स के लिए जो सब्सक्रिप्शन खरीदते हो उसके लिए पैसे जोड़ना चाहते हो या फिर अर्न करना चाहते हो थोड़े बहुत पैसे मंथली, तो आप यूज कर सकते हो हनी गेन का। इनका बेसिक सा कॉन्सेप्ट ये है कि जैसे आप अपने घर को या फिर होटल को रेंट पे चढ़ाते हो एयरबीएनबी पे, उसी तरह से आप अपने इंटरनेट को इनको रेंट पर देके उसके बदले पैसे कमा सकते हो। अगर तो आपके घर में वाईफाई लग रहा है या अनलिमिटेड मोबाइल डेटा है तो आप हनी गेन की मदद से बिना एफर्ट्स के भाई ठीक ठाक पैसे कमा सकते हो। तो आपको करना क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके भाई इनकी ऐप को डाउनलोड करना है। या तो आपके पास अपना विंडोज सिस्टम है, कोई भी मैक ओएस का सिस्टम है या फिर एंड्रॉइड फोन है, उसमें आप ऐप को डाउनलोड कर लो। इसी के साथ साथ मेरा स्क्रीन पे प्रोमो कोड आ रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा। ये अगर आप साइन अप करते वक्त एंटर करोगे तो आपको भाई साइन अप के टाइम पे ही पांच डॉलर का बोनस मिलेगा। जैसे ही आप भाई ऐप को इंस्टॉल कर लोगे, हनी गेन अपना काम शुरू कर देगा, आपका इंटरनेट यूज करके गैदर करेगा वेब की इंफॉर्मेशन को। एंड ये ऐप भाई बिल्कुल सेफ है क्योंकि ये आपका डेटा जो है वो एक्सेस नहीं करता है कुछ भी, सिर्फ आपके इंटरनेट कनेक्शन को एक तरह से रेंट पर लेता है और आपको उसके बदले कुछ पैसे दे देता है, जिसकी वजह से भाई बिल्कुल सेफ है ये ऐप यूज करने में। तो भाई ये आप मौका बिल्कुल भी मत गंवाना, एक्स्ट्रा कैश कमाने के लिए हनी गेन को अपना इंटरनेट कनेक्शन दो रेंट पे और उसके बदले कमाओ पैसे। डिस्क्रिप्शन में जो है मैंने वो लिंक दे रखा है एंड साथ ही साथ प्रोमो कोड भी आपको मिल जाएगा। फिर जैसे ही आपके कुछ डॉलर्स जो है वो हनी गेन पे जमा हो जाएंगे, आप उसको पेपाल के थ्रू जो है वो विड्रॉ कर पाओगे। पर भाई Gaming Room का टूर देने से पहले ना आपको ये वाली लाइटें बंद करके आरजीबी लाइट्स ऑन करके दिखाता हूँ क्या फील मिलती है। तो थ्री टू वन, ये देखो भाई कुछ इस तरह की लुक आती है।
A few moments later.
तो सबसे पहले एंट्री करते ही भाई हमने ये लैडर वाला बुक शेल्फ रखा हुआ है, जिसमें बुक्स के अलावा काफी चीजें और रखी हुई है हमने। अभी ये खाली खाली सा लग रहा है, धीरे धीरे हम गेमिंग से रिलेटेड और चीजें इसमें ऐड करते रहेंगे ताकि तड़कता भड़कता लगे। एंड इसी के राइट साइड में भाई हमारा मेन इस रूम की शान गेमिंग सेटअप है, जहां पर एक साइड में हमने गेमिंग पीसी का सेटअप कर रखा है, दूसरी साइड में प्ले स्टेशन का सेटअप है। बट ये एरिया दिखाने से पहले ना आपको दूसरा पूरा रूम का टूर देता हूँ, फिर यहाँ पे बढ़ेंगे। इस रूम में सबसे पहले भाई ये जो गेट है ये बालकनी है हमारी, तो बालकनी नहीं दिखाएंगे, यहाँ से ताजी हवा ले सकते हो। एंड इसी वॉल पे भाई अपना ऊपर स्प्लिट एसी लगा हुआ है। इधर की साइड में हमारे कुछ इक्विपमेंट्स रखे हुए हैं जो हमारे शूट के काम आते हैं, जैसे कि ये वाला जो Tripod है भाई बहुत भारी भरकम है, क्योंकि इसके ऊपर हमने लगा रखा है Desview का Teleprompter. अब इसका काम क्या है भाई, जैसे कोई भी एंकर शूट कर रहा है और उसको स्क्रिप्ट पढ़नी है, न्यूज चैनल्स में भी देखा होगा और मोदी जी को भी देखा होगा आपने, तो स्क्रिप्ट क्या है इस वाले शीशे पे चलती रहती है और वीडियो में ऐसा फील होगा कि भाई कैमरे में आप देख रहे हो बट आप एक्चुअल में स्क्रिप्ट पढ़ रहे हो, तो उस काम आता है। ये बहुत सही चीज है। अब ये Tripod और Teleprompter दोनों मिला के भाई कुछ चालीस हजार रुपए का सेटअप है ये, इसलिए भारी भरकम भी है। बाकी इसके अलावा एक नॉर्मल Tripod रखा हुआ है नॉर्मल शॉर्ट्स लेने के लिए, ये हमने कुछ अठारह सौ या दो हजार रुपए का लिया था। इसके अलावा हमारे पास एक ये है जो कि क्या भैया स्लाइडर, मैनुअल स्लाइडर है, ये इलेक्ट्रिक वाला नहीं है, तो इससे हम बी रोल्स वगैरह लेने होते हैं किसी भी प्रोडक्ट के, वो लेते हैं। अराउंड कितना चौदह पंद्रह हजार रुपए का था शायद। ये वाली जो वॉल है भाई हमारी प्ले स्टेशन की आइकन लाइट्स लगी हुई है, जैसे कि एक्स स्क्वायर ट्रायंगल सर्कल। अभी मैं देखना बंद करूंगा ना तो ये बंद होके दूसरे कलर दिखेंगे, तो ये देखो भाई, तो वो ये ग्रीन, अपना रेड, येलो और ब्लू कलर। इसके पीछे भाई हमने ये पूरी मेटल की जाली बनवाई है और इस दीवार को पूरा करने के लिए ना भाई मुझे तीन दिन तक यहाँ पे लगातार खड़े रहना पड़ा था, वरना आपको पता ही है जो भी लोग आते हैं वो ऊटपटांग काम कर जाते हैं, तो मुझे जैसी रिक्वायरमेंट थी वैसा करवाने के लिए टाइम देना पड़ा। तो ये अच्छी है, यहाँ पे अपना बैकग्राउंड यूज हो जाता है, कभी भी कोई वीडियो वगैरह शूट करनी हो या शॉर्ट्स शूट करनी हो गेमिंग से रिलेटेड, तो इसको भी हम as a background wall use कर पाएंगे। इसी के भाई जस्ट सामने हमने एक और टेबल लगा रखा है। अब आप सोचोगे सारा सेटअप तो उस टेबल पे है, तो ये टेबल किस काम आता है। पिछले कुछ टाइम से आप देख ही रहोगे भाई हमारे इस चैनल पे पीसी बिल्ड्स की वीडियोस काफी सारी आ रही है, तो जब भी हम वो पीसी बिल्ड करते हैं तो भाई ऑब्वियसली उनकी टेस्टिंग भी करनी है अच्छे से, गेमिंग हो गई, प्रोडक्टिविटी टास्क हो गए, तो उसके लिए हमने ये टेबल ना डेडिकेटेड रख दिया। अब यहाँ पे मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, यूपीएस सब कुछ है, सारी वायर्स कनेक्टेड है। बस पीसी जब भी आया या कोई भी लैपटॉप अगर आया, यहाँ पे रखा, कनेक्ट किया केबल्स के थ्रू और मस्त टेस्टिंग शुरू। तो इसलिए हमने डेडिकेट ना अलग से ही टेबल लगा दिया पीसी की टेस्टिंग के लिए। अब देखो ज्यादातर ना हम गेमिंग पीसीज वाले ही बिल्ड करते हैं, तो टेस्टिंग के लिए गेमिंग मॉनिटर भी होना चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे एलजी का जो है वो टू के वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का एक गेमिंग मॉनिटर रखा हुआ है, जो अराउंड मुझे कुछ पच्चीस से छब्बीस हजार का मिला था। अच्छा, जितने भी प्रोडक्ट मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ ना भाई, सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, कुछ भी आप खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो। इसलिए ये monitor proper gaming and editing वगैरह की टेस्टिंग भी आराम से झेल लेता है। बाकी कीबोर्ड माउस जो है वो बड़े नॉर्मल से रखे हुए, उसमें हमने पैसा नहीं खर्चा ज्यादा। इसके अलावा भाई हमारे स्टूडियो में ऐसी दो ऊंची ऊंची सी लाइट है, देख रहे हो कितनी ऊंची है। तो ये है Godox की एस एल सिक्सटी, साठ वोट की लाइट है, दो में हमारा काम हो जाता है। बट इसके अलावा भी हमने पैंतीस पैंतीस वोट के एलईडी पैनल्स लगवा रखे हैं। वो कहाँ लगवाए हैं, ये देखो भाई सीलिंग पे टोटल ऐसे तीन तीन के पैटर्न में नौ पैनल लगवाए हुए हमने। इससे क्या है ना, अगर हम ये वाली Godox वाली लाइट्स ना भी जलाए ना तब भी ऊपर से इतना ज्यादा ना रोशनी सी रहती है पूरे रूम में, कि ब्राइट ब्राइट वीडियो शूट होती है मस्त। देखो भाई, अच्छी वीडियो के लिए ना अच्छी ऑडियो क्वालिटी होना जरूरी है। उसके लिए भैया साउंड ना गूंजनी नहीं चाहिए कमरे में। एंड वो साउंड की एको को कम करने के लिए हमने ना पूरी सीलिंग पे भाई एकूस्टिक पैनल्स की शीट्स लगवाई है कट्स करवा के। तो आप यहाँ पे देख ही सकते हो, जैसे दो बाय दो के एलईडी पैनल लगे हुए, उसी तरह से दो बाय दो के एकूस्टिक शीट भी लगी हुई है। तो अभी हम आपको साउंड का बिफोर एंड आफ्टर शॉर्ट्स तो नहीं सुना सकते, बट काफी फर्क है, मतलब बहुत ज्यादा फर्क है। जब ये एकूस्टिक पैनल नहीं थे ना भाई, बहुत आवाज गूंजती थी। और इसी के साथ साथ मैट भी। तो ये जो नीचे आप कारपेट देख पा रहे हो ना, ये भाई सॉफ्ट कारपेट है। अब ये ऐसा भी है कि हम ज़मीन पे भी लेट सकते हैं, ये लगी हुई है, बट ये ना साउंड एब्जॉर्ब करती है काफ़ी ज़्यादा, जिससे कि ना एको नहीं होती। तो ये एकूस्टिक पैनल और कारपेट मिलके भाई तगड़ा काम करती है बहुत। मोटा मोटा बताऊं अगर, ये जो पूरे एकूस्टिक ट्रीटमेंट हुई है ना ऊपर, इसमें हमारा छत छत का एक रूम का बीस से इक्कीस हजार रुपए का खर्चा है। एंड ये हमने फोम खरीदे हरियाणा फोम सेंटर से, करोल बाग में शॉप है भैया का, नीचे मैं आपको नंबर नंबर दे दूंगा, आप भी उनसे ले सकते हो। मतलब मिल तो मटेरियल जाता है, बट लगवाने में ना बड़ी सरदर्दी है, सामने खड़े होके लगवाना पड़ता है। ऊपर से वो जो सोल्यूशन लगाते हैं ना, उससे भैया ऐसे नशा सा हो जाता है अजीब सा। और दूसरा ये जो कारपेट है, इसमें मेरा एक रूम का अराउंड चौदह पंद्रह हजार रुपये खर्चा है। यहाँ पर भाई हमने एक टेबल रखा हुआ है जो हम अपने पुराने सेटअप से उठा के लाए हैं, तो कुछ भी सामान वगैरह इधर भी रख सकते हैं। साथ ही साथ में दो ड्रोर भी है जिसके अंदर हमने अपने कंट्रोलर्स वगैरह रखे हुए हैं। ऐसी नीचे वाले ड्रोर में काफी सारी केबल्स वगैरह रहती है, तो फालतू का सामान जो होता है यहीं घुसा देते हैं। अब भाई इस रूम के मेन सेटअप की बात करते हैं, क्योंकि सारी वीडियोस यहीं पे शूट होती है, गेम प्लेस भी यहीं रिकॉर्ड होते हैं, टेस्टिंग भी गेम्स की यहीं पे चलती है। तो ये मेरी चेयर है एंटी स्पोर्ट्स की, यहाँ पर जो भी एंकर है या मैं अगर शूट कर रहा हूँ तो मैं बैठता हूँ, और Camera होता है सामने जहां पर आप मुझे देख पा रहे हो, जिससे कि पीछे का पूरा अच्छे से व्यू आता है यहाँ पर हमें। और बाकी लाइटिंग अपने हिसाब से फेस वेस पे दे देते हैं, वो तो ये चीज तो उसी वक्त डिपेंड करती है कि किस टाइप की हम वीडियो बना रहे हैं, कि कम लाइट चाहिए, मूड वाली लाइट चाहिए, वो डिपेंड करता है पूरा। इस चेयर के प्राइस की बात करें तो भाई साढ़े सत्रह अठारह हजार रुपए में मिल जाती है। पहले ना मैं आपको अपना लाइटिंग सेटअप बता देता हूँ कि जो शुरू में आरजीबी वाली लुक दिखाई थी ना, वो कैसे अचीव होती है। ये ऊपर आप देख रहे हो एलईडी पैनल, इस तरह के ना ढाई सौ तीन सौ रुपए के अमेज़न से आपको मिल जाएंगे। तो ये हमने काफी सारे यूज करे हैं इस रूम में। इसमें क्या रिमोट मिलता है, आप ना अलग अलग लाइटें चेंज कर सकते हो, रेड ब्लू ग्रीन वगैरह वगैरह। तो हम तो अपना ब्लू और पर्पल की थीम रखते हैं रूम में, उस हिसाब से एक पैनल लगा है यहाँ, एक पैनल लगा हुआ है इस दीवार पे। तो होता क्या है, जैसी हम बाकी सारी लाइटें बंद कर देते हैं ना, ये वाला एलईडी पैनल जो थ्रो फेंकता है वो टेबल के इस साइड पे फेंकता है, और वो वाला जो एलईडी पैनल है वो थ्रो मारता है भाई ये टीवी वाले सेक्शन पे। उन दो पैनल्स के अलावा इस वाली साइड पे हमने नीचे भी दो ऐसे पैनल रखे हुए, एक उस कॉर्नर पे और एक इस कॉर्नर पे। तो नीचे से ब्लू लाइट आती है, ऊपर से पर्पल आती है, मस्त सा थीम बन जाता है। सेम टू सेम टीवी वाले काउंटर के नीचे भी एक पैनल लगा हुआ है यहाँ पर और दूसरा पैनल लगा हुआ है वहां पर। तो ये कुल मिला के हमारे कुछ छह पैनल्स लगे हुए हैं, जिसकी एक की कॉस्टिंग आप चार सौ रुपए पकड़ोगे तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड में हमें ये छह के छह मिल गए थे। वायरिंग वगैरह हमने अपने हिसाब से फिर बढ़ा ली थी। ऐसे ही ना हमने हर स्टूडियो में एक एक Dustbin भी रखे हुए हैं, अमेज़न से ढाई सौ तीन सौ रुपए में मंगवा लिए थे। कुछ भी कागज वागज का कूड़ा होता है ना, इसमें डाल देते हैं, वरना इधर उधर फैलता है फालतू का। ये जो मॉनिटर के पीछे आप एलईडी लाइट का इफेक्ट देख रहे हो ना, इसके लिए हमने भाई विप्रो की स्मार्ट आरजीबी ट्यूब लाइट्स लगवाई हुई है। तो एक तो है इन मॉनिटर्स के पीछे एंड सेम टू सेम आप देख सकते हो यहाँ पर भी वही वाला इफेक्ट आ रहा है। तो एक ट्यूबलाइट इस टीवी के पीछे रखी है। प्राइस की बात करें तो शायद से पंद्रह सौ या सोलह सौ रुपए की एक ट्यूबलाइट ये मिल जाती है आपको, तो दोनों आप तीन हजार में ले लोगे। ये तो बात होगी टेबल के पीछे और नीचे क्या था, अब बात करते हैं ऊपर क्या है। तो ये हमारा पूरा सेक्शन है भाई प्ले स्टेशन सेक्शन। यहाँ पर हमारी सारी प्ले स्टेशन और टीवी रखा हुआ है। सबसे पहले टीवी की बात करें तो रेडमी का भाई 55 इंचेस का 4K स्मार्ट टीवी लगा हुआ है, जिसमें हमने अभी अपनी PlayStation 5 कनेक्ट करी हुई है। टीवी की बात करें तो अराउंड ये कुछ तीस हजार रुपए के आसपास का टीवी था। इसी के लेफ्ट साइड में हमने अपनी पी एस फाइव रखी हुई है, जो अभी तो पचास हजार की है, पचपन हजार की है, और मैंने नाइन्टी फाइव थाउजेंड की ली थी उस टाइम पे। यहाँ पर PlayStation 5 का कंट्रोलर रखा हुआ है, क्योंकि मैं अभी खेल ही रहा था इस शूट से पहले। इधर की साइड में अपना PS4 Pro रखा हुआ है, जो मैंने लिया था उस टाइम पे भाई थर्टी टू थाउजेंड के आसपास। एंड साथ में ही रखा हुआ है एक अपना PlayStation 3 सुपर स्लिम, जो मैंने लिया था कुछ दस पंद्रह हजार रुपए, नहीं नहीं ये मैंने लिया था छह हजार का। तो इसमें से आधे कंसोल खराब हो चुके हैं, जो मेरे को रिपेयर भी करवाने हैं जल्दी जैसी टाइम मिलेगा। बट पी एस फाइव आने के बाद ना मैं इनको खेलता नहीं हूँ ज्यादा, तो इसलिए खराब ही पड़े हुए, रिपेयरिंग हो ही नहीं पा रही इतने टाइम से। अब इधर की साइड है भाई हमारा गेमिंग स्लैश स्ट्रीमिंग का सेटअप पूरा का पूरा। सबसे पहले भैया ओरस के दो मॉनिटर लगा रखे सत्ताईस सत्ताईस इंच के टू के वन फोर्टी फोर हर्ट्ज वाले। बहुत महंगा मॉनिटर था भाई, दो साल पहले लिया था। एक मॉनिटर फिफ्टी फाइव थाउजेंड का मिला था, जी सिंक वगैरह सब मिलता है इसमें। तो दो मॉनिटर ये एक लाख दस हजार रुपए के थे, सोचो। इसी के ऊपर हमने एक एलजी का भाई चौबीस इंच का टेन एटी पी मॉनिटर लगाया हुआ है, सिक्सटी या पता नहीं सिक्सटी फाइव हर्ट्ज का, अराउंड कुछ नौ दस हजार रुपए का था। अब इसकी वजह से ये ट्रिपल मॉनिटर सेटअप भाई बहुत सही लगता है वीडियोस में भी, और वैसे भी अगर मैं स्ट्रीमिंग वगैरह करता हूँ कभी तो एक पे लाइव चैट खोल ली, एक पे गेम प्ले खेल लिया और एक पे अपना ओबीएस का सेटअप चल गया, तो मस्त मजा आ जाता है। पीसी की बात करें तो भैया जब मैंने ये पीसी लिया था ना उस टाइम पे इससे ऊपर कोई कंपोनेंट्स नहीं आते थे, बिल्कुल टॉप ऑफ द लाइन था। प्रोसेसर की बात करें तो Ryzen nine thirty nine hundred X लगा हुआ है। जीपीयू की बात करें तो ओरस का ही भाई R T X twenty eighty T I लगा हुआ है। बाकी बत्तीस जीबी रैम है इस पीसी के अंदर, अपना एस एस डी वगैरह लगी हुई है, दो टीबी की हार्ड डिस्क है, कैबिनेट है कूलर मास्टर का, ओरस के पंखे वंखे लिक्विड कूलर वगैरह सब लगा रखा है थ्री सिक्सटी एम एम का। तो ये पीसी पीसी की कॉस्टिंग की बात करें तो भाई उस टाइम पे मुझे कुछ तीन लाख रुपए के आसपास ये पीसी पड़ा था। फिर थोड़ी बहुत चीजें मैंने और अपग्रेड करवाई थी। अब ये जब की बात है जब भैया कोविड के टाइम पे बहुत महंगी चीजें हो रखी थी, इस टाइम पे इससे अच्छी परफॉर्मेंस वाला पीसी आपको इससे कम प्राइस में मिल जाएगा देखने को। फिर यहाँ पर नॉर्मल कीबोर्ड माउस है एंटी स्पोर्ट्स के, अपना टिक टिक वाली आवाज आती है इनमें से, जिसका प्राइस आप अंदाजा लगा लो तो वही ढाई तीन हजार रुपए में मिल जाता है। बट इसी के साथ में रखा हुआ है भैया मेरा फेवरेट गैजेट, जो कि क्या है लॉजिटेक का G twenty nine steering wheel with भैया शिफ्टर के साथ। तो अगर आपको भाई कार्स रेसिंग की गेम्स खेलने का मन करता है या G T A five steering wheel से खेलने का मन करता है, भैया बेस्ट चीज है, बहुत मजा आता है। पूरा ऐसे गड्ढों में जाती है गाड़ी तो वाइब्रेट वगैरह सब होता है। इसका प्रॉपर मैंने रिव्यू और अनबॉक्सिंग डाल रखी है अपने चैनल पे, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। तो दो चीजें ये ऊपर है एंड इसका जो पैडल्स है वो नीचे की साइड अपना वही क्लच ब्रेक और रेस। तो अपना आराम से भैया चेयर पे बैठो और गाड़ी चलाने के मजे लो, भले ही आपको रियल लाइफ में नहीं आती। प्राइस की बात करें तो शिफ्टर के साथ अराउंड थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज का पूरा सेटअप मिल जाता है। अच्छा भाई सब कुछ बता दिया, पर जिस टेबल पे सारा सामान रखा हुआ है उसके बारे में नहीं बताया। तो ये भैया कस्टम मेड एक एल शेप टेबल है जो हमने अपने कारपेंटर को बुला के बनवाया था। अराउंड पच्चीस हजार का खर्चा आया था और आराम से बन गया, पूरा आठ बाय आठ का है ये, तो हमारे सारे गैजेट्स आराम से आ जाते हैं, तो मस्त है एकदम। अब वैसे तो हमारे पूरे स्टूडियो में इन्वर्टर एंड जनरेटर का भी बैकअप है, बट जनरेटर चलने में दस सेकंड लगते हैं लाइट जाने के बाद, और इन्वर्टर चल तो हाथों हाथ जाता है बट कभी कभी ना फ्लक्चुएट हो जाता है बीच में, जिससे पीसी बंद हो जाता है, कुछ स्ट्रीम कर रहे हो या गेम खेल रहे हो। तो उसके लिए हमने यहाँ पर एपीसी का भैया पंद्रह सौ वीए का यूपीएस भी लगा रखा है, जो अराउंड भाई अठारह हजार रुपए का आता है। बट ये है कि जितना भी तगड़ा गेमिंग पीसी ले आओ उसको बैकअप आराम से दे देगा। लिंक इसका भी दे रखा है मैंने, बाकी प्रोडक्ट्स का भी दे ही रखा है, वैसे चेकआउट कर लेना। इसके अलावा हमारा जो टेस्टिंग वाला टेबल है ना, उसके नीचे भी हमने अपना एक यूपीएस रखा हुआ है एपीसी का इलेवन हंड्रेड वीए का। अब कोई गेम्स की टेस्टिंग चल रही है पीसी में, अचानक से लाइट चली जाए तो मेहनत बर्बाद नहीं जानी चाहिए, तो यूपीएस जरूरी है। इसका प्राइस मेरे को अराउंड आठ नौ हजार रुपए का पड़ा था शायद। इसी के साथ में ऐसे ना हमने चार्जिंग के लिए अमेज़न से ट्रॉली खरीद ली थी और इसमें भैया ड्यूरासेल वगैरह के अपने अडेप्टर वगैरह लगा के पूरा चार्जिंग स्टेशन बना लिया। तो इस तरह के चार पांच हमारे पास यहाँ पे टाइप सी के पोर्ट मिल गए हैं, तो कुछ भी माइक चार्ज करना है, Camera चार्ज करना है, बैटरी करनी है, यहीं पे हम कर सकते हैं। अब इस पूरे रैक की प्राइस की बात करूँ तो अराउंड सब कुछ मिला के चार पांच हजार में बन गया था। अच्छा, इस वाली वॉल का प्राइस रह गया था, तो टोटल ये जाली पूरे अपना लोगो वगैरह के साथ मुझे फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज का खर्चा आया था इस दीवार को काम करवाने में। तो मेरे हिसाब से तो भाई इस रूम में मैंने जितनी भी चीज़ों का यूज़ किया था सबके बारे में आपको बता दिया विद प्राइजेस। अब टोटल ये रूम का पूरा कितना प्राइस बन रहा है वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ना पूरा कैलकुलेट करके बताना, देखते हैं भाई किसकी कैलकुलेशन परफेक्ट होती है। बाकी इसी तरह की और वीडियोस के लिए भैया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हनी गेन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाके जरूर चेकआउट करना, और प्रोडक्ट्स के भी लिंक दे रखे हैं, आप खरीद सकते हो अमेज़न से कुछ भी खरीदना चाहते हो। अब तो प्राइजेस भी जो है काफी डाउन हो गए हैं। और नए हो चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, वन मिलियन अपने होने वाले हैं। मिलता हूं जी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पर नहीं पड़ना फीका। बाय।